31 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी की सुबह कांग्रेस की मौजूदा अंतरिम अध्यक्ष Sonia Gandhi ने गोलियाँ चलाने की आवाज़ सुनी। पहले तो उन्हें लगा कि नज़दीक में कोई दिवाली के पटाखे जला रहा है, लेकिन तभी उन्हें एहसास हुआ कि यह पटाखों से अलग आवाज़ है। उन्होंने तुरंत बाहर की ओर दौड़ लगा दी। बाहर का मंजर देखकर उनकी चीखें निकल गई। उन्होंने देखा कि पूर्व प्रधानमंत्री Indira Gandhi बुरी तरह से जख्मी हालत में जमीन पर पड़ी हैं, जिसके बाद तुरंत एक सफेद एम्बेसडर कार में Indira Gandhi को लेकर करीब के एम्स हॉस्पिटल की ओर लेके जाया गया। गाउन पहने कार में बैठी Sonia Gandhi ने Indira Gandhi का सिर अपनी गोद में रख लिया। दोस्तों, एम्स पहुंचने से पहले ही Indira Gandhi अंतिम सांस ले चुकी थी, लेकिन डॉक्टरों ने घंटों अपनी ओर से कोशिश की। उन्हें लगातार ब्लड चढ़ाया गया, लेकिन नियति के सामने किसी की नहीं चलती। जैसा कि आप लोग जानते हैं, जो होने वाला रहता है वही होता है। जिसके बाद Indira Gandhi ने दुनिया को अलविदा कह दिया। दोस्तों, Indira Gandhi को अपना अंतिम समय नजदीक आने का एहसास पहले से हो चुका था। जिस दिन यह घटना हुई उसी सुबह Indira Gandhi ने Rahul Gandhi और Priyanka Gandhi को स्कूल जाने से पहले गुड बाय किस किया। Priyanka Gandhi बताती हैं कि उन्होंने महसूस किया था उनकी दादी ने आज उन्हें ज़्यादा देर तक और ज़्यादा जोर से गले लगाया था। इसके बाद उन्होंने महज चौदह साल के Rahul Gandhi से कहा कि वह उनके निधन पर रोएंगे नहीं और आगे बढ़कर सभी को संभालेंगे। दोस्तों, यह पहली बार नहीं था जब Indira Gandhi ने राहुल से मौत पर चर्चा की थी। इसके कुछ दिन पहले ही उन्होंने राहुल से अंतिम संस्कार के इंतजामों पर भी चर्चा की थी। इसके दौरान उन्होंने राहुल से कहा था कि वह अपना जीवन जी चुकी हैं। यहाँ पर एक बात सोचने वाली थी, वह इस तरह की बातें अपने बेटे Rahul Gandhi और बहू Sonia Gandhi से कभी नहीं करती थी। अब चलिए दोस्तों, हम आपको बता देते हैं कि Indira Gandhi पर कैसे गोलियां चली थी। दोस्तों, उस दिन Indira Gandhi की सुबह की शुरुआत पीटर उस्तिनोव को इंटरव्यू देकर करनी थी। वह अपने कार्यालय अकबर रोड पहुंचने के लिए सुबह नौ बज के बारह मिनट पर सरकारी आवास सफदरजंग रोड से निकल रही थी। उस समय उन्होंने भगवा साड़ी पहना हुआ था। जब वो अपने सरकारी आवास के गेट को पार कर रही थी, तभी एक सुरक्षा गार्ड ने उन्हें सलाम ठोका। उन्होंने उस सुरक्षा गार्ड को मुस्कुराकर जवाब दिया। तभी उन्होंने एहसास किया कि उनकी ओर बंदूक तान दी गई है। उनका छाता पकड़े नारायण सिंह ने मदद के लिए आवाज लगाई। इसके पहले कि इंडो तिब्बती बॉर्डर पुलिस के जवान मदद को पहुंचते, तब तक बेअंत सिंह और सतवंत सिंह ने उन पर एक एक करके 36 गोलियां चला दी। दोस्तों, अगर आप गूगल करेंगे तो आपको बहुत सारे आर्टिकल मिलेंगे जिसमें बताते हैं लोग कि 25 गोलियां लगी थी और मैं आपको इसमें बता रहा हूं कि 36 गोलियां लगी थी, लेकिन बेअंत सिंह और सतवंत सिंह ने 25 से 36 गोलियां Indira Gandhi के ऊपर चलाई थी। दोस्तों, कहा जाता है कि साल उन्नीस में भारत के हिंदू संतों ने गौ हत्या पर प्रतिबंध लगवाने के लिए अपनी जान की बाजी लगाई थी, लेकिन कांग्रेस की नेता Indira Gandhi ने उन्हें मौत के घाट उतार दिया था। कुछ लोग Indira Gandhi के मौत का कारण इसी को मानते हैं, यानी उन्नीस सौ चौरासी के सिख विरोधी दंगों से जोड़ते हैं। दोस्तों, ज्यादातर लोग भारत के इतिहास में उन्नीस सौ चौरासी का जिक्र करते हैं, लेकिन उन्नीस की बात कोई नहीं करता। इस दुर्घटना में कितने लोगों की मौत हुई थी, इसे लेकर तमाम तरह के दावे सोशल मीडिया पर दिखाए जाते हैं। कुछ लोगों ने लिखा है कि इस दुर्घटना में कम से कम 250 साधु संतों की मौत हुई थी और कुछ आर्टिकल में आपको यह भी देखने को मिल जाएगा कि इस दुर्घटना में लगभग 1000 लोगों की मौत हुई थी। कई लोगों ने लिखा है कि उन्नीस में Indira Gandhi के आदेश पर पुलिस ने फायरिंग की थी, जिसमें हजारों संत मारे गए थे। तो फिलहाल दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूं कि आप समझ गए होंगे आखिर Indira Gandhi को क्यों मारा गया था और उस दिन क्या हुआ था। और हाँ, आप Indira Gandhi के बारे में क्या कहना चाहते हैं नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताना। वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल को Subscribe करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।